इस एपिसोड में हम बात करेंगे Reliance Infra स्टॉक के बारे में। अंबानी, अनिल अंबानी ग्रुप के जितने भी रिलायंस स्टॉक हैं, सबसे कोई अगर एक मजबूत स्टॉक की बात किया जाए तो वो Reliance Infra ही सबके जुबान पे आता है। जहां ये स्टॉक कंटिन्यूअस 80 से 100 के आसपास कंसोलिडेट हो रहा था, वहीं इस स्टॉक के अंदर एक शानदार ब्रेकआउट दिखा और 150 के आसपास तक के भी इस स्टॉक ने प्राइस को टच किया। लेकिन रिजल्ट अच्छा बहुत नहीं होने के कारण और ओवरऑल मार्केट सेंटीमेंट का बियरिश होने के कारण और अंबानी, अनिल अंबानी के जो ट्रेडिंग नहीं करने को बैन लगाने के कारण इस स्टॉक के अंदर ओवरऑल तीन चार बैड न्यूज़ था, जिसके कारण इस स्टॉक में लोअर सर्किट दिखा है। पर्सनली हमने आपको हिदायत दी भी थी और कहा था कि यहाँ से बाइंग करने से बचे। 140-50 का जो लेवल है वो रिस्क रिवार्ड जो एक फेवरेबल होना चाहिए वो नहीं है और इस समय एवरेज करने से भी बचना चाहिए। बहुत सारे ऐसे भी न्यू कमर लोग हैं जिनको पता नहीं है और इस प्राइस पे भी बाइंग करना शुरू कर देते हैं। तो आप इस स्टॉक में रुकिए, आपको 105, 108 के आसपास तक के प्राइस मिलेंगे, तो उस प्राइस से मेरा मानना होगा कि स्मॉल क्वांटिटी आपको बाई करना चाहिए। यहाँ एवरेज या बाई करने से जरूर आपको बचना चाहिए और आगे से ऐसा गलती नहीं करें कि जहाँ रेजिस्टेंस के आसपास वीक।